हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनने वाले हैं, ठीक है? पढ़ने वाले तो हैं लेकिन उससे ज़्यादा हम सुनने वाले हैं। और ये पोएम फॉर्म में हो कोई स्टोरी तो उसे क्या कहते हैं? उसे बैलेड कहते हैं, ठीक है? बैलेड एक ऐसी स्टोरी होती है जो सदियों से चली आ रही होती है, जिसे बाप दादा अपने बच्चों को सुनाते हैं, फिर बच्चे अपने बच्चों को सुनाते हैं। तो ये मौखिक रूप से एक दूसरी जनरेशन को सुनाई जाती है। और ये क्या होती है? कोई वीर गाथा होती है, कोई एक बहुत बड़ी हैपनिंग हुई होती है जिसको लोग भूल नहीं पाते हैं और सदियों सदियों तक बैलेड फॉर्म में याद करते हैं किसी गाने के रूप में। तो ये हमारी जो स्टोरी है आज की बी हाइव बुक से पोएम नंबर पाँच है। इसका टाइटल है a legend of the Northland. Legend का मतलब होता है स्टोरी, ऑफ द नॉर्थलैंड का मतलब होता है नॉर्थलैंड हमारा नॉर्थ पोल वाला जो एरिया है उसके आसपास वाली जगह को नॉर्थलैंड कहते हैं। आसपास क्या, उस एरिया को भी और उसके आसपास वाले एरिया को भी नॉर्थलैंड कहते हैं। नॉर्थ पोल वाले जो हमारे अर्थ का जो नॉर्थ एक्सट्रीम नॉर्थ साइड है, नॉर्थ पोल के पास है, उसे नॉर्थलैंड कहते हैं। अब नॉर्थलैंड में एग्जैक्टली किसी पर्टिकुलर प्लेस का जिक्र नहीं हुआ है, इसलिए नॉर्थलैंड कहा गया है। और इस पोएम को लिखने वाले जो हमारे पोएट हैं वो है फोइबी कैरी। बहुत समय पहले की बात है जब जीसस क्राइस्ट ने बारह लोगों को, जिन्हें अपोस्टल्स कहते हैं, नियुक्त किया। किस लिए नियुक्त किया? ताकि वो पूरी दुनिया में ईसाई धर्म का प्रचार कर सकें, ठीक है। उसकी जीसस क्राइस्ट के मैसेज को वो दुनिया में फैला सकें। This poem narrates the legend of an old lady who angered Saint Peter because of her greed. Now देखते हैं सेंट पीटर कौन है। तो ये हमारे जो बारह अपोस्टल थे जिन्हें जीसस क्राइस्ट ने अपना मैसेज फैलाने के लिए दुनिया में भेजा था, उनमें से एक अपोस्टल थे हमारे सेंट पीटर। अब क्या होता है, ये स्टोरी एक ओल्ड लेडी की है जो अपने लालच की वजह से सेंट पीटर को नाराज कर देती है, ठीक है। चलिए पोएम पे आते हैं। सबसे पहले देखते हैं, ये पोएम बहुत लंबी है, सोलह स्टैंजाज हैं इसमें और हर स्टैंजाज में चार चार लाइनें हैं। दिखने में जितनी ये पोएम लंबी लग रही है उतनी ही ये छोटी है। समझना इसको बहुत आसान है, बहुत इजी लैंग्वेज में इसको लिखा गया है, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट स्टैंजा करते हैं हम। Away, away in the Northland, where the hours of the day are few and the nights are so long in winter that they cannot sleep them through. ठीक है, तो देखिए ये नॉर्थलैंड मतलब मैंने बताया आपको जो हमारे नॉर्थ पोल के जो रीजन है, वहाँ के इलाके हैं, वो यहाँ से बहुत दूर हैं, ठीक है। और वहाँ पे क्या है, अवे अवे का मतलब बहुत दूर है। Where the hours of the days are few and the nights are so long in winter, ठीक है, क्योंकि सूरज की रोशनी वहाँ पहुँचने में इतनी देर लग जाती है कि वहाँ पे रातें बहुत लंबी होती हैं और दिन बहुत छोटे होते हैं। मतलब दिन का जो समय होता है वो बहुत कम होता है, दिन के घंटे बहुत कम होते हैं, लेकिन रातें बहुत लंबी होती है। स्पेशली विंटर्स में तो रातें इतनी लंबी हो जाती हैं कि लोग सोते सोते थक जाते हैं, लेकिन सुबह ही नहीं होती है। ठीक है, होती है लेकिन बहुत देर से, उससे पहले ही लोग उठ चुके होते हैं। Second stanza, where they harness the swift reindeer to the sledges when it snows and the children look like bear cubs in their funny furry clothes. तो सर्दियों के मौसम में, विंटर्स में, जब क्या बर्फ़ होती है वहाँ पे, तो वहाँ पे चीज़ों को या लोगों के ट्रांसपोर्टेशन का क्या माध्यम होता है? स्लेजेस। स्लेजेस एक व्हीकल होती है जो बर्फ़ में रेनडियर्स जो जानवर होते हैं वहाँ पे, भेड़िए जैसे दिखने वाले, कुत्ते जैसे दिखने वाले, वो हार्नेस मतलब खींच के ये रेनडियर स्लेजेस को हार्नेस करके ले जाते हैं, उसमें लोगों को ले जाते हैं, सामानों को, सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। और जो वहाँ के बच्चे होते हैं वो अपने फनी फ्यूरी फरी क्लोथ्स में, अभी वो क्योंकि ठंडा इलाका है तो वहाँ के बच्चे क्या है, फर वाले कपड़े पहनते हैं, चाहे वो जैकेट हो चाहे वो कोट हो, ठीक है। और वो उन कपड़ों में बड़े फनी लगते हैं। कैसे लगते हैं वो? बियर कब की तरह, मतलब भालू के बच्चों की तरह क्यूट क्यूट छोटे छोटे लगते हैं। They then, they tell then a curious story. I don't believe it is true, and yet you may learn a lesson if I tell the tale to you. ठीक है, तो पोइट कहते हैं कि वो बड़ी क्यूरियस मीन मतलब स्ट्रेंज कहानी सुनाते हैं। दे का मतलब वहाँ के लोग, पुराने लोग, टेल देम, देम का मतलब अपनी नेक्स्ट जनरेशन को, क्यूरियस मतलब एक स्ट्रेंज सी स्टोरी सुनाते हैं। पोइट कहते हैं मुझे तो उस पर विश्वास नहीं आता, मतलब मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई सच है उनकी कहानी में, लेकिन अगर मैं आपको वो कहानी सुनाऊंगा तो आपको उससे कुछ ना कुछ लेसन सीखने को मिलेगा। लेसन का मतलब सीख सीखने को मिलेगी। Once when the good Saint Peter lived in the world below and walked about it, preaching just as he did, you know. तो वो उस कहानी में बताते हैं कि एक बार की बात है जब Saint Peter, good Saint Peter, Saint Peter मतलब अच्छे इंसान, काइंड इंसान, ठीक है, वो गुड थे क्योंकि वो जीसस क्राइस्ट का मैसेज पहुंचा रहे थे, देवदूत थे, ठीक है। Lived in the world below, world below का मतलब जब वो इस धरती पे जीवित थे, जब वो इस धरती में रहते थे, कौन? Saint Peter. And walked about it, walked about it मतलब पूरी दुनिया उन्होंने घूमी, चक्कर लगाया, किस लिए? उपदेश देने के लिए, क्योंकि जीसस क्राइस्ट ने उन्हें चुना था दुनिया में अपना संदेश फैलाने के लिए। प्रीचिंग, प्रीचिंग मतलब सिखाना, लोगों को जीसस क्राइस्ट की शिक्षाएँ देना। जस्ट एज ही डिड, और ऐसा ही उन्होंने किया। आपको पता है, मतलब क्या आपको पता है कि एक बार की बात है, सेंट पीटर जब इस दुनिया में रहते थे, इस धरती पे रहते थे, तो वो जगह जगह घूम के लोगों को प्रीच करते थे, सिखाते थे, टीचिंग्स देते थे। किसकी? जीसस क्राइस्ट की। ठीक है। He came to the door of a cottage in traveling round the earth where a little woman was making cakes and baking them on the hearth. Baking them on the hearth. अच्छा, देखिए अब क्या कहते हैं पोएट, कहते हैं कि जो सेंट पीटर थे, ही मतलब सेंट पीटर थे, वो किसके दरवाजे पे आए? डोर ऑफ अ कॉटेज, मतलब एक घर के दरवाजे पे वो पहुँचे। कॉटेज का मतलब होता है झोपड़ी, ठीक है, उस झोपड़ी के दरवाजे पे वो पहुँचे। In travelling round the earth, जब वो धरती का चक्कर लगा रहे थे, लोगों को शिक्षा दे रहे थे, तो इस दौरान वो एक घर के दरवाजे पे आए। वेयर मतलब उस घर में एक लिटिल वुमन, लिटिल वुमन मतलब छोटे कद की एक औरत, वॉज मेकिंग केक्स, और उस झोपड़ी में, उस कॉटेज में, उस घर में एक छोटे कद की औरत क्या है, केक बना रही थी। And baking them on the hearth, मतलब वो भट्टी में उन केक्स को बेक कर रही थी। And being faint with fasting, for the days was almost done, he asked her from her store of cake to give him a single one. तो क्या है, अब वो दिन भर भूखे प्यासे पूरी दुनिया में घूम रहे थे, इधर से उधर अपना काम करते हुए, मतलब वो प्रीचिंग करते हुए। और जब वो पूरा दिन ख़त्म होने को आया, उनका काम जब हो चुका था उस दिन का, तो वो थके हारे भूखे उस छोटी सी औरत के दरवाजे पे आए और उन्होंने उससे पूछा कि, उससे कहा कि अपने जो स्टोर ऑफ केक्स, मतलब जो तुमने केक स्टोर करके रखे हुए हैं, उनमें से मुझे केवल एक दे दो, ठीक है। अब क्योंकि वो भूख लगी थी उन्हें, उन्हें खाने के लिए चाहिए था, तो उन्होंने उस लेडी को केक देने के लिए कहा। So she made a very little cake, but as it baking lay, she looked at it and thought it seemed too large to give away. ठीक है, तो जैसे ही उसने वो केक को बेक किया, लिटिल केक, छोटा सा केक बनाया उसने, बट एज इट बेकिंग ले, तो जैसे ही उसने उसको बेक किया, she looked at it, और केक बनने के बाद जब उसने उसे देखा एंड उसने सोचा, अरे ये कितना बड़ा दिख रहा है देने के लिए, टू गिव अवे मतलब ये देने के लिए तो बहुत बड़ा केक हो गया, ठीक है। Therefore she needed another, needed मतलब दूसरा आटा गूंदा उसने नया केक बनाने के लिए, and still a smaller one, and इस बार जो उसने आटा लिया या जो लोई ली केक बनाने के लिए, वो पहले से भी छोटी ली। But it looked when she turned it over as large as the first one had done. ठीक है, तो जैसे ही उसने उस केक को बेक कर रही थी और उसको टर्न किया दूसरी साइड पकाने के लिए, तो उसने देखा अरे ये केक तो पहले जितना ही बड़ा बन गया। ठीक है, Then she took a tiny scrap of dough, scrap मतलब पीस, तो अब उसने आटे का और भी छोटा टुकड़ा लिया and rolled and rolled it flat, and उसने क्या है उसको बेला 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 और एकदम चपटा कर दिया। And baked it thin as a wafer, ठीक है, उसने उसको बेल बेल के इतना पतला कर दिया कि वो वेफर जैसा हो गया। ये देखिए फोटो में वेफर इसे कहते हैं। But she couldn't part with that. अब वो इतना पतला इतना छोटा बनाने के बाद भी वो औरत इतनी लालची थी कि वो उस केक के साथ भी पार्ट नहीं होना, मतलब उसको अलग नहीं करना चाहती थी अपने आप से, इन द सेंस वो उसको भी सेंट पीटर को नहीं देना चाहती थी। For she said, my cakes that seem too small when I eat of them myself are yet too large to give away. So she put them on the shelf. ठीक है, तो वो जो छोटी लेडी थी, लिटिल वुमन थी, वो कहती है कि ये मेरे केक जब मैं खाती हूँ तो कितने छोटे दिखाई देते हैं, कितने छोटे लगते हैं, ठीक है, जब मैं खुद खाती हूँ उन्हें, लेकिन जब मुझे उसे कुछ किसी को देना है तब वो मुझे बहुत बड़े लग रहे हैं। सो, वो क्या डिसाइड करती है कि सारे के सारे केक जो है अपने स्टोर में रख देती है, ऊपर शेल्फ में, मतलब अलमीरा में रख देती है और कुछ भी नहीं देती है सेंट पीटर को। Then good Saint Peter grew angry, और क्योंकि जो सेंट पीटर होते हैं वो बहुत भूखे होते हैं, क्योंकि वो दिन भर के थके होते हैं, तो उन्हें क्या होता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, ठीक है। For he was hungry and faint, क्योंकि वो इतने ज़्यादा भूखे होते हैं कि उसके बाद तो उनकी जस्ट फेंट मतलब बेहोश होने वाली हालत होती है। And surely such a woman was enough to provoke a saint, और इस औरत की जो हरकतें थी या ऐसी औरत उनका गुस्सा बढ़ाने के लिए काफ़ी थी, ठीक है। And he said, you are far too selfish to dwell in a human form, to have both food and shelter and fire to keep you warm. तो उन्हें इतना गुस्सा आता है उस लिटिल वुमन के ऊपर और वो कहते हैं कि तुम बहुत ज़्यादा सेल्फिश हो, तुम एक ह्यूमन कहलाने के लायक भी नहीं हो, तुम्हारा तो ह्यूमन बीइंग के रूप में जन्म होना ही व्यर्थ है, और तुम्हें तो मतलब ये खाना, ये शेल्टर, ये फायर जो तुम्हें सर्दियों में गर्म रख रही है, तुम इनके बिल्कुल भी लायक नहीं हो, तुम एक इंसान कहलाने के लायक ही नहीं हो।
Now you shall build as the bird do, and shall get your scanty food by boring and boring and boring all day in the hard dry wood. ठीक है, तो अब क्या है, सेंट पीटर को बहुत गुस्सा आ जाता है। वो उसे श्राप देते हैं कि तुम एक ऐसी चिड़िया बन जाओ जिसको खाना भी बहुत कम मिले। Scanty means very little food, जिसको बहुत कम खाना मिले, और उस कम खाने के लिए वो by boring and boring and boring, मतलब वो चिड़िया बन जाओ तुम जो पेड़ में बोर करती है, मतलब छेद करती रहती है अपनी चोंच से मार मार के, मार मार। वुड पेकर देखा आपने, ऐसे पेड़ में अपनी चोंच मार मार के छेद करता रहता है ना, तो उसी की तरह या वही चिड़िया तुम बन जाओ और तुम बोरिंग बोरिंग, ये रिपीटेशन ऑफ द वर्ड का मतलब है वेरी हार्ड वर्क, मतलब तुम इतना ज़्यादा हार्ड वर्क करो उसके बाद तुम्हें थोड़ा सा खाना मिले। All day in the hard dry wood, उस कठोर, अ, सूखे हुए पेड़ पे तुम अपनी चोंच मार मार के, मार मार के मेहनत करो और फिर तुम्हें उसके बाद जाके थोड़ा सा खाना मिले। चिड़ियों का खाना क्या होता है? छोटे मोटे कीड़े मकोड़े, है ना, तो ऐसा वो उसको श्राप दे देते हैं। Then up she went through the chimney, never speaking a word, and out of the top flew a woodpecker, for she was changed to a bird. अब क्या हुआ, जैसे ही उन्होंने कहा तो वो क्या है, एक चिड़िया में बदल गई। चेंज मतलब अब वो एक औरत से चिड़िया में बदल गई। कौन सी चिड़िया? वुडपेकर, ठीक है। और वो घर के ऊपर से, मतलब घर के अंदर से चिमनी से होते हुए, चिमनी मत पता है ना, जहाँ खाना बनाते हैं तो उसके धुएँ को बाहर निकालने के लिए एक पैसेज होता है, उसे चिमनी कहते हैं। तो वो चिड़िया, जो औरत चिड़िया में कन्वर्ट हो गई वुडपेकर में, वो घर के अंदर से चिमनी से होते हुए घर के ऊपर से उड़ गई और वो उसके बाद कभी बोली भी नहीं, नेवर स्पीकिंग अ वर्ड। जब वो चेंज हुई तो उसने कुछ बोला भी नहीं, क्योंकि अब वो एक चिड़िया बन चुकी थी। She had a scarlet cap on her head, and that was left the same. But all the rest of her clothes were burnt black as a coal in the flame. क्या हुआ, उसने सिर पे एक स्कारलेट कैप मतलब पंख वाली टोपी पहन रखी थी। तो जब वो चिड़िया बन के उड़ गई तो केवल वो टोपी एज इट इज वहीं पे रह गई, उसके सारे कपड़े जल गए। क्लोथ्स बर्न मतलब कपड़े जल गए, और वो उनको वैसे ही छोड़ के चिड़िया बन के उड़ गई और सारे कपड़े जल जल के क्या है, कोल बन गए। इन द फ्लेम, आग में जलकर कोयला बन गए। And every country school boy, country मतलब गांव, कंट्री साइड, स्कूल बॉय मतलब गांव, और हर गांव के स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे ने, लड़के ने, has seen her in the wood, और उन्होंने उसे जंगल में देखा। Where she lives in the tree still this very day, मतलब आज तक भी वो जंगल में रहती है। Boring and boring for food, और क्या है, उस ड्राई वुड में बोर कर करके, छेद कर करके अपनी बीक से, तब जाके वो वहाँ से खाना प्राप्त करती है। तो इस पोएम से हमें क्या शिक्षा मिलती है बेटा? इस पोइम से हमें बहुत सारी सीखें मिलती हैं। पहली चीज़ तो कभी किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए, भूखों को हमेशा खाना खिलाना चाहिए, बड़े बुज़ुर्गों की इज्जत करनी चाहिए और लालच तो कभी नहीं करना चाहिए। तो देखिए आपको एक्सप्लेनेशन भी समझ में आ रहा है, तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए।